बारिश का मौसम चल रहा है और हर साल बरसात में कहर बरसाने वाली एक बीमारी डेंगू है। डेंगू मच्छरों के काटने पर एक गंभीर बीमारी है, जो अधिकांशतः बारिश के मौसम में तेज़ी से अपने पैर पसारती है। किसी डेंगू पीड़ित व्यक्ति को काटने के बाद उसी मच्छर का आपको काटना आपके लिए घातक हो सकता है। आइए जानते हैं कैसे फैलता है डेंगू एवं इसके क्या लक्षण होते हैं। आइए अब हम जानते हैं इसके क्या कारण हैं। घर या घर के पास किसी गमले, बर्तन, सड़क या कूलर या अन्य किसी स्थान पर इकट्ठा जमे हुए पानी में डेंगू पैदा करने वाले मच्छर पनपते हैं, जो केवल एक बार काटकर भी आपको डेंगू का शिकार बना सकते हैं। इसलिए अपने आसपास किसी भी प्रकार से लंबे समय तक पानी को इकट्ठा ना होने दें। कई बार घर में रखे पानी के बर्तनों में डेंगू फैलाने वाले मच्छर अंडे दे देते हैं, जो बेहद खतरनाक होता है। घर में पीने के पानी और बर्तनों को ढांक कर रखें और प्रतिदिन बदलते रहें। जब यह मच्छर डेंगू पीड़ित व्यक्ति को काटने के बाद किसी स्वस्थ व्यक्ति को काटता है तो स्वस्थ इंसान भी डेंगू की चपेट में आ जाता है। एक बार डेंगू होने पर इसके बार बार होने की संभावना भी बनी रहती है, इसलिए पहली बार में ही डेंगू से बचाव बहुत आवश्यक है। आइए जानते हैं इसके लक्षण क्या होते हैं। शरीर के तापमान में अचानक तेज़ी से वृद्धि, जो प्रायः अन्य वायरल बुखार के समान होता है। इसके साथ शरीर में चकत्ते भी होते हैं। तेज सिर दर्द एवं लाल चेहरा होना, पीठ दर्द, मांसपेशियों तथा जोड़ों, हड्डियों में अत्यधिक तेज दर्द, जिस कारण इसे हड्डी तोड़ बुखार भी कहा जाता है। आँखों को हिलाने में दर्द, रोशनी से चकाचौंध, चेहरे, गले तथा छाती पर छुटपुट चकत्ते या तीव्र चुभन वाले फोड़े फुंसी। इसके बाद तीसरे या चौथे दिन स्पष्ट चकत्ते दिखना, स्वाद का बदलना, गले में कष्ट, मितली तथा उल्टी, सामान्य अवसाद, डिप्रेशन आदि। यदि कोई जटिलता जैसे कि बहुत तेज बुखार, काला मल एवं नाक, मसूड़ों से रक्त स्राव की प्रवृत्ति हो तो डेंगू जानलेवा हो सकता है। ऐसे में मरीज को तत्काल अस्पताल में दाखिल किए जाने की ज़रूरत रहती है। आइए अब हम जानते हैं इसके बचाव के लिए हमें क्या उपचार करना चाहिए। रोग को ठीक करने की कोई विशिष्ट दवा नहीं है। चिकित्सक द्वारा केवल लक्षण आधारित उपचार किया जाता है ताकि मरीज की जान बचाई जा सके। शरीर के तापमान को उनतालीस डिग्री सेल्सियस से नीचे रखने के लिए पैरासीटामोल की गोलियों का सेवन एवं माथा सहित हाथ पैर को सामान्य ठंडा पानी के कपड़े से पोंछने की सलाह बुखार नियंत्रण हेतु साथ ही भरपूर पानी, ओआरएस का घोल, घर में ही निकाले गए फलों के रस पीने की, तेलीय भोजन ना करने की और पूर्ण आराम करने की सलाह चिकित्सक देते हैं। आराम ना करने पर बुखार रिपीट हो सकता है। इस रोग में एस्पिरिन या एंटी इन्फ्लामेंट्री दवाइयों का सेवन नहीं करना चाहिए, अन्यथा रक्तस्राव अधिक हो सकता है। इस बुखार में रक्त प्लाज्मा में कमी आती है, जिसकी समुचित पूर्ति शरीर में समय पर ना किए जाने एवं बुखार को कंट्रोल ना करने पर रोग घातक हो सकता है।